हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी कैसे हो? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे दोस्तों। दोस्तों हमेशा की तरह आज फिर एक न्यू वीडियो लेके आ चुकी हूँ अच्छे अच्छे टिप्स एंड ट्रिक के साथ, जो हमारे घंटों का काम मिनटों में करे दोस्तों। तो चलिए लेट न करके वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहला टिप्स है आज मेरा इस ब्रश को लेकर के। कई बार होता है दोस्तों कि हम सब ब्रश एक आध माह करते हैं, उसके बाद बिल्कुल ख़राब हो जाता है, हम सब फेंक देते हैं। तो क्यों नहीं इसको हम हल्का कुछ टिप्स एंड ट्रिक लगा के इसको फिर से दोबारा यूज कर सके। तो चलिए मैं बताती हूँ हमें क्या करना है। हमें एक गिलास में गर्म पानी ले लेना है और उसमें लगभग लगभग पाँच मिनट तक ब्रश को डाल देना है। इससे क्या होगा कि आपका ब्रश जो है इधर उधर जो बिखरा बिखर जाता है ब्रश आपका पूरे अच्छे से सेट हो जाएगा। हाँ, अच्छे से तो सेट नहीं हो पाएगा, लेकिन काफ़ी हद तक अच्छा हो जाता है। पाँच मिनट के बाद फिर हमें क्या करना है कि नॉर्मल पानी ले लेना है, उसमें बर्फ़ डाल लेना है, यानी कि पानी को बहुत ज़्यादा ठंडा कर लेना है। फिर ठंडा करने बर्फ़ डालने के बाद गर्म पानी से ब्रश निकाल के ठंडे पानी में डाल देना है। यानी किस लिए डालना है दोस्तों कि जो भी हमारा ब्रश सेट हुआ है ये काफ़ी लंबे टाइम तक सेट रहे, इस चलते वापस फिर से हमें ठंडा पानी में डाल देना है। आप देखिएगा काफ़ी हद तक आपका ब्रश इधर उधर जो बिखर जाता है काफ़ी हद तक सही हो जाएगा और फिर से आप दोबारा इसको यूज कर सकते हैं। हाँ, ज़्यादा तो अच्छा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं होता है, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक सही हो जाता है और कुछ दिन तो आप फिर से दोबारा ज़रूर यूज कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों, पैसा के बचत। थोड़ा सा टिप्स एंड ट्रिक लगा के हम अपने पैसे को बचत कर सकते हैं, क्योंकि आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। तो इस चलते हमें बहुत सोच समझ के हाउस वाइफ को चलना पड़ता है। घर को बचत करने का एक हाउस वाइफ का ही काम रहता है। तो देखिए दोस्तों, काफ़ी हद तक यहाँ ब्रश सेट हो चुका है। पहले कितना बिखरा हुआ था, अब काफ़ी हद तक सेट यहाँ पे हो सक हो गया है। और एक और बात है दोस्तों कि अगर आप सब बच्चों का ब्रश लाते हैं तो उसको तो अक्सर आप गर्म पानी में डालकर पाँच मिनट ही बच्चों को ब्रश दे करने के लिए। क्या है कि गर्म पानी में डालने के बाद बिल्कुल मुलायम इसका जो ब्रश का रहता है बिल्कुल मुलायम हो जाता है, बच्चों के दांत पर असर नहीं पड़ता है। चलिए लेट न करके चलती हूँ अगली टिप्स के ओर। उम्मीद है कि ये टिप्स आप सबको बेहद पसंद आई होगी। अगली टिप्स हमारा इस तरह के सिंक को लेकर के है। सिंक तो हम सब साफ करते हैं, क्या आप कंघी से कभी साफ करके देखे हैं? नहीं ना, सुन के अजीब लग रहा होगा, लेकिन चलिए आज मैं बताती हूँ कंघी से साफ करके। क्या है कि जिसके घर में खरा पानी है, पानी की वजह से इस तरह से सिंक कितना भी साफ कीजिए लेकिन जम ही जाता है। जैसे कि देखिए मेरा भी बैठ गया है, मेरे यहाँ भी बहुत ज़्यादा खरा पानी है, मैं साफ़ करते करते तंग आ जाती हूँ, लेकिन इसी तरह से कुछ टिप्स एंड ट्रिक लगा के मैं अपने घरों को साफ़ सुथरा करके रखती हूँ। तो देखिए हमें क्या करना है, इस तरह से एक ब्रश ले लेना है तार वाला और कंघी में हमें लगा लेना है इस तरह से। और इस कंघी के हेल्प से इतना अच्छा से साफ़ हो जाता है, यकीन न माने, एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इस तरीके से आप थोड़ा सा टाइट हाथों से लगड़ लगड़ के साफ़ कीजिए, बहुत अच्छा से आपका साफ़ हो जाएगा। अब इस तरह से अक्सर यहाँ पे जमा हुआ नहीं निकलता है ब्रश से, तो आप इस तरह से कंघी का हेल्प से साफ़ कर सकते हैं, काफ़ी हद तक साफ़ हो जाता है। तो देख सकते हैं मैं जिधर जिधर ज़्यादा साफ़ की हूँ किस तरह से मेरा चमक उठा है। है ना कमाल की आइडिया दोस्तों। आप सब एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करके हमें बताइएगा कि कैसा लगा हमारा आइडिया। देख सकते हैं दोस्तों। और एक और इससे हम साफ़ कर सकते हैं, अगर जिसके घर में टाइल्स है तो इस तरह का यहाँ पे दीवार यहाँ पे दोस्तों गंदा बैठ जाता है और पोछा कितना भी लगाइए लेकिन साफ़ नहीं होता है। तो इससे हमको इस ये भी हम साफ़ बहुत अच्छा से कर सकते हैं। हमें क्या करना है कि थोड़ा सा हार्पिक यहाँ पे डाल लेना है और हार्पिक डाल के इसके हेल्प से इस तरह से आप लगड़िए, बिल्कुल वाइट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा शाइनिंग आ जाएगा, खूबसूरत भी लगेगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, वीडियो और आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात कहना चाहती हूँ आप सबको कि वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल जरूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ तो आपके पास सबसे फर्स्ट नोटिफिकेशन पहुँच जाए। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि इन इस वीडियो के माध्यम से और किसी को सीख मिल सके, हमें भी सपोर्ट मिल सके दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे एक भिंगा के कपड़ा मैं पोंछ ली हूँ और उसके बाद देखिए कितना अच्छा से इधर जिस इधर मैं साफ़ की हूँ शाइनिंग आ गया है, लाइट मारने लगा है, बिल्कुल साफ़ हो चुका है। और आगे जहाँ मैं साफ़ नहीं की हूँ देख सकते हैं कितना भी गंदा है। उम्मीद है कि ये भी टिप्स आप सबको बेहद पसंद आई होगी। अगली टिप्स हमारा झाड़ू को लेकर के है। हम सभी के घर में सुबह सुबह झाड़ू लगाते हैं, हम सभी झाड़ू लगाते हैं। उससे क्या होता है कि घर तो साफ़ होता ही होता है, उससे निगेटिविटी भी घर से दूर होता है जो भी। तो इसके लिए झाड़ू को भी हमें साफ़ सुथरा रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आप सब झाड़ू को हफ्ता में पंद्रह दिन में ज़रूर इसको भी धोएं, क्योंकि झाड़ू हमारा साफ़ सुथरा रहेगा तभी हमारा निगेटिविटी घर का दूर होगा। और सबसे बड़ी बात है कि इसका जो कि झाड़ू में जो भी कीटाणु वगैरह है तो हम आठ दिन दस दिन पे धोएंगे तभी इसका झाड़ू का कीटाणु मरेगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि हार्पिक ले लेना है। हार्पिक को इस तरह से हमें चारों तरफ लगा लेना है। और झाड़ू आप हफ्ता में दस दिन में साफ़ करना ना भूलें दोस्तों, क्योंकि आजकल बरसात के मौसम है, इस मौसम में अक्सर कीटाणु वगैरह हर जगह कहीं भी किसी चीज़ में पैदा ले लेता है। तो हमारा झाड़ू में भी कीटाणु बहुत ज़्यादा जम जाता है, तो उसको साफ़ करने के लिए हमें हार्पिक ही डालना है दोस्तों। हार्पिक डालने से हमारा सारा कीटाणु दूर भाग जाएगा, झाड़ू का सारा कीटाणु मर जाएगा दोस्तों, झाड़ू बहुत अच्छा से साफ़ हो जाएगा। तो इस इस तरह से हार्पिक डाल के या तो आप ग्लव्स पहन लीजिए, नहीं तो है तो फिर इस तरह से प्लास्टिक, जैसे मैं प्लास्टिक बांध के साफ़ कर रही हूँ उस तरह से प्लास्टिक बांध लीजिए। या खाली हाथे हार्पिक को बिल्कुल साफ़ ना करें दोस्तों। तो अब इस तरह से हल्का हल्का पानी डाल डाल के डाल डाल के झाड़ू को लगड़ लीजिए। और लगड़ने के बाद आप देखिएगा इतना ज़्यादा गंदा नहीं गिरता है इसमें से। मेरा तो ज़्यादा गंदा नहीं गिरा क्योंकि मैं बराबर साफ़ करती रहती हूँ। तो देखिए मैं इसको अच्छे से नल से धो के ले आई हूँ अच्छे पानी से। अब उसके बाद इसको इस तरह से झाड़ के हमें क्या करना है कि धूप में डाल देना है सूखने के लिए। अगर आपको जल्दी सुखाना है उसके लिए इस तरह से आप चिमटा ले लीजिए और इस तरह से चारों तरफ थोड़ा थोड़ा पकड़ के आप चिमटा को लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि आपका झाड़ू अगर जल्दी ज़रूरत है सुखाने का तो जल्दी आपका सूख जाएगा, नहीं तो फिर ऐसे भी आपका झाड़ू बहुत अच्छा से सूख जाएगा। फिर उसके बाद देखिए मैं धूप में डाल दे रही हूँ सुखा के, तो फिर मैं आप सबको दिखाती हूँ दोस्तों इतना अच्छा से झाड़ू का शाइनिंग आ जाता है हार्पिक डालने से और झाड़ू बिल्कुल चमक उठता है, बिल्कुल फुला फुला झाड़ू हो जाता है, बिल्कुल न्यू के जैसा हो जाता है। अभी मैं सुखा के लाती हूँ तो फिर मैं आप सबको दिखाती हूँ। तो देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे सुखा के ले आई हूँ झाड़ू को। देखिए मेरा झाड़ू कितना अच्छा हो चुका है, बिल्कुल न्यू के जैसा हो चुका है दोस्तों, है ना कमाल की आइडिया। आप बिल्कुल झाड़ू में शाइनिंग आ चुका है, बिल्कुल अच्छा से साफ़ हो गया है झाड़ू। अब इससे आप अच्छे से घर को साफ़ कीजिए, आपका घर में निगेटिविटी बनी रहेगी। साफ़ सुथरा झाड़ू से घर को साफ़ कीजिए। तो कहा जाता है कि हमारे हिंदू धर्म में जितना भी हर चीज़ साफ़ रखिए उतना ही लक्ष्मी माँ की वास होती है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की सारी टिप्स आप सबको पसंद आई होगी। अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, अपने फैमिली मेम्बर्स में शेयर कर दीजिएगा, ताकि इस वीडियो के माध्यम से और सभी को सीख मिल सके। और मैं अब इसी के साथ अपने वीडियो को भी एंड करूँगी दोस्तों। और वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूले दोस्तों, कमेंट एक ज़रूर लाइक कीजिएगा। और मैं मिलती हूँ अगले दिन अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।